motivation को लेकर आपको जब भी ऐसा लग circuit की आप be motivated हो रहे हैं. देखिए motivation के दो तरीके होते हैं. एक तरीका होता है हवाई किसमें का तरीका. मेरे जैसे की सिस्टी कर को बुढ़ा लीजी. यह हवाई तरीका है. इससे कुछ बात बनती नहीं लगता है की बात बन गई, बनती नहीं और कई मोटिवेटर्स तो मैं ऐसे देखे हैं जो मंच पर आकी आगी लगा जेते हैं येस यू कैन, सब बोलेंगे, येस भी कैन सब को लगता हो गया वो असर रहता है आदे घंटे तक जैसे गुबारे में हिलियम गैस भरते है गुबारा उड़ता है गुबारे को लगता है कि मैं तो महान हूँ मैं तो हवा में हूँ, आसमान में हूँ थोड़े देर में गैस खत्म हो जाती है और गैस खत्म होते हैं सुख रगनीजी आता है गुबारा एक तो वैसा मोटिवेशन है कि मैं थोड़ी आग लगा दूँ, दस बार जोर से बोलू, आप भी बोले जोर जोर से, एक दम खून गर्म हो जाए, आप बाहर निकले, आपको लग रहे कि आप कुछ भी कर सकते हैं, आधी घंटे बाद लग रहे हैं, अरे हम तो बैसे के बैसे एक तो वो मोटिवेशन है, जो आधे ये घंटे बाना होता है, उसमें मेरे को इंट्रेस्ट नहीं है, ना मैं वैसा मोटिवेटर बनना चाहता है, असली मोटिवेशन कहां से आता है, एक तो असली मोटिवेशन ऐसा नहीं होता कि एक साल में एक स्पीच सुनी, एक साल के ल motivation कम से कम नहीं होगा एक दम आराम से जिन्दगी जी नहीं है दुखी होना है नहीं है सबसे पहली बात अपने आप से इतनी उम्मीदें नहीं पाल लेनी है जो पूरी नहीं हो सकती है और मैं आम तो पर जब motivation के लिए कुछ मुझसे कहता है ना मैं कहता हूँ बच्चों को बन बुलाईए उनके parents को बुला लेजिए parents को समझाना ज्यादा ज़रूरी होता है कि बच्चों से इतनी उम्मीदें ना पाल लें कि बच्चों को जीना मुश्किल हो जाए parents की education ज्यादा ज़रूरी है बई मैं देखता हूँ मेरा बेटा पढ़ने में ठीक है बहुत तोप नहीं है मैं चाहता भी नहीं कि तोप बने ठीक से पढ़ ले मस्त रहे एक दम पर हमारे गली महले में कुछ बच्चे तोप हैं उनके माता पितारा राट दिन लगे रहते हैं मम्मी फिर से 10th class कर रही है पापा भी 10th class कर रही है बच्चा भी कर रहा है राट दिन माबा भी पढ़ा रहे है उसको बच्चा पढ़ रहा है पूरी family 10th class कर रही है और बच्चों से इतनी उम्मीदें पाली, इतना competition में उल्या दिया, बेटा तुम्हें first आना है, top करना है, hundred percent लाना है, ये करना है, वो करना है, आपका बच्चा कितना भी top कर ले, वो कभी खुश इंसान नहीं बन पाएगा, और parents के लिए सबसे जरूरी होना चाहिए कि आपका ब रोते दो बोलते हैं, मुझे अपने parents से नफरत है, नफरत, उन्होंने मुझे एक machine समझा, अपनी इच्छाएं पूई करने के लिए, मेरा मन था ये करने का, धंका धंका कि ये field दिलवाई, जो field मेरा स्वधर्म है ही नहीं, मैं रोज पढ़ता हूं, रो रोके, मेरा मन नही पढ़ने का, क्योंकि मेरी field छी ही नहीं, इसलिए आप सबसे कह रहा हूं, हर व्यक्ति हर काम नहीं कर सकता, पर हर व्यक्ति कुछ ना कुछ अच्छा कर सकता है, और वो कुछ ना कुछ अच्छा क्या है, जो आपका स्वधर्म है, इतने उम्मिद मत पालिए, मसलन क्रिकेट क्रिकेट खेल रहे हैं, गली महले में, सब को IPL में आना है, सब को भारत की टीम में आना है, पर भारत ही टीम में कुल 16 लोग आएंगे, उन में भी 11 खेलेंगे, पाच बाहर बैठेंगे, और लाखों लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, रात दिन की टीम में आना है, ज्यान रख कहता हूँ जिन्दगी बहुत बड़ी है नौकरी जिन्दगी का एक छोटा सा हिस्सा है मिले बढ़िया ना मिले भड़ में जाए एकदम भड़ में जाए और मैंने खूब देखा है आईएस आईपीएस बनने के बाद भी कुछ लोग अत्महत्या कर लेते हैं दुख से पर और यूदाम ले जांए तो अपना तकीयक अनाम मना ले जेए तकीयकलाम का मतलब अपनी एक पंच ज्नाइन मना ले जीए अपिन एक स्टेटमेंट बना ले जे पूरी पूरी थाकट से कुशिश करेंगे कि जो मैं चाहत हूँ जच बनना है पॉलिटीश्ण बनना है अ उद्यम करना है, उद्यम करना है, बुद्यम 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 करना है, सबसे अच्छा दोस्त है, तो पूरा दोस्त नहीं होतां, थोड़ा Oopsman भी होता है, हर दोस्त दोस्त और दोश्मन का package होता है, वो आप से जलता भी सबसे जयदा है, लेकिन दोस्त भी है, आपके राज राज रखता है, आपके पेरिंट्स को उसम नहीं बताता, जो parents पूछते हैं उससे क्योंकि आप भी नहीं बता रहे उसके parents को एक mutual understanding है लेकिन जब दोस्त ऐसा होता ने कि दूसरा दोस्त सफल हो जाये तो हमें जलन होती है इरशा होती है चोकि natural है दुखी नहीं होना है कोई दोस्त आपको पूछे अगर मैं select हो गया तो नहीं हो तो जलन होगी जूट मत बोलना बोलना हाँ होगी normal है सब को होती है मुझे भी होगी लेकिन इतनी नहीं होगी कि मैं तेरे खिलाफ कुछ काम करना चाहूँ थोड़ी होगी human being हूँ human psychology है तो मैं उससे कैसे बच सकता हूँ अपने आसपस तीन चार ऐसे लोग रखिये जो generally positive रहते हूँ मनहूस नहूँ ये दुनिया मनहूस लोगों से भरी हुई है आप कुछ भी करने लगेंगे आप कहेंगे मैं सोच रहा हूँ कि अपना काम शुरू करूँ पागल मर जाएगा अरे पागल तरे खांदान में किसे नहीं किया अच्छ तक अरे तरे बसकी बात नहीं है अरे छोड़ दे तुछ से होगा है नहीं मैंने पहले ही काता नहीं होगा इन मनहूसों से दूर रही है ऐसे दो-चार लोग जो थोड़ा पॉजिटिव हो और सोच समझ के सलाह दे जैसे आप कहें कि मैं सोच रहूं कि मैं आई यह से त्यारी कर लो आपका दोस्त कहें कि देख भाई मैं तेरे साथ हूँ सपोर्ट करूँगा लेकिन यह तीन चर बाते हैं पहले सोच लो इन इन बातों पहले ठीक लगे तो आगे बढ़ो क्योंकि लंबी स्टेगल है हाँ स्टेगल करोगी तो मैं साथ में हूँ कोई दिक्कप में आईगी तीसरा छोटे छोटे टार्गेट्स छोटा छोटा कॉम्पुटेशन जीवन में रखिए एक लंबी यात्रा एक जटके में नहीं होती है बहुत छोटे छोटे टार्गेट्स से पूरी होती है यसे मैं रोज आठ गंटे पढ़ूँगा आज उसी तना स्लेवर्स कर लेना है उत्रा कर लेजिए एक टाइम टेबल बना रेजिए टाइम टेबल हमेशा पूरा नहीं होता है वीक में पास दिन पूरा हो जाए सही है दो दिन नहीं होगा क्योंकि इस उमर में क्या होता है कि पास दिन पढ़ लिए छड़े दिन जा रहे था किसी को देखके अच्छा लग गया अब उसी की याद में कोई हुआ है पढ़ाई नहीं हो रही है तो वो भी करना है ना इंसान बने रहना है मशीन में बनना है तो पास दिन पढ़िए छड़े दिन मुहबबत का रखिए दोस्ती का रखिए खेलने का रखिए और इन सब चीज़ें को मैनेज करते हुए एक अच्छी लाइफ के साथ अच्छा टार्गिट्स लेके चलेंगी छोटा छोटा कॉंपिटेशन अपने दोस्तों के साथ करते हुए आगे बने तो मोटिवेशन आम तो बना रहता है और जब जब डी मोटिवेशन ज्यादा होना लगे तो मेरे जैसे किसी की बात सुर्म लेजिए एक दो घंटे के लिए गुबारा फूल जाएगा और दो घंटे के लिए अगर उस फेस से आप नेकल गए तो चीज़ें ठीक रहेंगे